दोस्तों आप देख रहे हैं भगवान रंगनात का दिब्व और भब्व बामन फुटी रत यह जो रत है 16 मार्च 2023 को सुबह साथ वजे पेठा की बली देने के बाद जो है नगर भमण के लिए आगे बढ़ेगा भगवान रंगनात आप इस रत के बीच और बीच बिराजमान होंगे 33 कोर्ड देपता अश्व आपको दिखाई दे रहे हैं खास बात यह है कि यह रत जो है किसी भी मेकेनिकल पुर्जे या उसकी साहता से नहीं चलता है बलकि इसे भक्त चलाते हैं बगवान रंगनात के भक्त जो है इस रस्टे को अपने हातों में पकरते हैं और यह जो आप देख रहे हैं बड़ा ही मोटा रस्टा है इसकी सक्ती से ही यह रत आगे बढ़ता है और आपको एक और दिब्वे चीज बता दें कि यह जो रत हैं करीब 200 बर्स पुराना है और उस समय से इस बड़े रत को चलाने के लिए क्या कारीगरी की गई थी वह भी आपको दिखाते हैं इसकी इस्टेरिंग और इसकी ब्रेक जो है वह यहाँ पर यह आप देख रहे हैं ठेला यह रखे हुए हैं जी हाँ इसी की सायता से यह रत जो है घूमता है इसे पारम पर एक भासा में ओट कहते हैं दक्षण सैली का मंदर है रंगजी मंदर वहाँ की पारम पर एक भासा में इसे ओठ कहते हैं आप समझ लें ब्रेक किलिच और इस्टेरिंग सब कुछ यही है तकरीवन 25 से 30 लोगों का यहां कम्मुनिकेशन सिस्टम इस ओट की साहता से लगता है और यह रत जो है पूरे नगर में भमण करता है रुकता है जगे जगे आरती पूजा के लिए उसके बाद यदि इसको अबस्तारे से जो है इस रत के पईयों को गुमाया जाता है पूरा की पूरा रत जो है गुमाया जाता है वो हम आपको कल वीडियो में दिखाएंगे जब तक के लिए आप भी बोले प्रेम से रादे रादे जै गोदा रंग मन्नार और एक बार दिब रत के फिर से दर्सन क झाल झाल झाल